अगर आप गर्बा कर रहे हैं तो आपको अपने आहार पर विशेश ध्यान देना होगा इसे मैं डाइट के प्रतिला परवाई आपकी सेहत और सौंदेरे के लिए हानिकारक हो सकती है लिहाज हमने तयार किया है आपके लिए ये डाइट चार्ट गर्बों के दौरान आपका शारिरिक वयम अधिक होता है इसलिए गर्बा खेलनी के लिए स्टेमिना बढ़ाने की भी बेहद आवश रखता है अता आप ऐसी चीजों पर अपना फोकस बढ़ाए जिसे स्टेमिना विक्सित करने में मदद मिले नवरातरी के दौरान इस बात का विशेश ध्यान रखें कि 6-7 गंटी की नीन जरूर होना चाहिए अगर आप रात को देरी से सो रहे हैं तो सुबह कुछ देर अतरिक नीन ले ले या फिर दिन में आराम करें ये शारिरिक ठकान को दूर रखेगा गरबा खेलने के दौरान पसीना जादा आता है ऐसे में शरीर में पानी का स्तर बनाये रखना बेहत जरूरी है इसलिए रोजाना कम से कम 12-15 गिलास पानी जरूर पिए लेकिन ध्यान रखें एक साथ अधिक पानी ना पिए अगर आप रोज गरबा खेल रहे तो अपने सामान ने आहार में 300-400 कैलोरी जादा ले इसके अलावा फाइबर से भरपूर चीजों का सेवन करें ताकि एनरजी भी बनी रहे और आप स्वस्त भी रह सकें सुबह गुंगुने पानी में एक दो बून नीम्बू का रस पर एक चोथाई टीस्पून श्रहद मिला कर पिए आदे गंटे बाद एक गिलास दूर पिए इसे शेरिण में उर्ज़ा और ज़रूरी पोशक तत्वों की पूर्टी होगी इसके बाद सुबह 10 से 11 बजे के बीच ऐसे फलोका सेवन करें जिसमें कैलरीस ज़्यादा हो फलोका सेवन करने से आपको पोशन भी मिलेगा और आवश्रक उर्ज़ा भी फल आपकी सेहत को बनाय रखने में मदद करेंगे दोपहर के भोजन में दो चपादी, चावल, दाल, दही, सबजिया, मिठाई वो पनीर की कोई एक प्रिपरेशन को शामिल करें यह आपके शरीर के लिए आवश्रक सेहत मन डाइट होगी दोपहर के समय मिल्क, शेक, जूस या नारियल पानी में से कोई भी एक ले यह आपके पाचन तंतर को बहतर बनाये रखने के लिए साथ ही शरीर में जल और उज्रक स्तर को बनाये रखने में मदद करेगा आपको कमजोरी महसूस नहीं होगी गरबा खेलने जाने के 2-3 घंटे पहले उबले आलू, साबुदाने की खीचडी रोस्टेट ग्राउंड नट जैसे वेंजन का वो फल का सेवन करे गरबा खेलने के दौरान हर आदे घंटे के अंतराल में ग्लुकोस पीते रहे इससे कमजोरी नहीं होगी और समय समय पर जरूरी उज्जा के अवशक्ता भी पूरी होती रहेगी गरबो के दौरान तले हुए खाने जंक फूड वह बाजार का खाना हो सके तो ना खाए यह आपको कैलरोरी तो देगा लेकिन उर्जा नहीं इसके अलावा रात को सोने से पहले भी एक गिलास दूद का सेवन अवश्य करे इससे आपको नीम भी अच्छी आएगी और पोशन भी मिलेगा